नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Infinix Note 12 Turbo vs Realme Naso 58 Prime का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डायमेंशन की Note 12 Turbo में 3.02 इंच जबकी 50 A Prime में 2.98 इंच की विथ मिलती है जोकी Note 12 Turbo से कम है बात करें थिकनेस की तो Note 12 Turbo में 0.31 इंच जबकि 50A Prime में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो Note 12 Turbo में 184.5 ग्राम जबकि 50A Prime में 192.5 ग्राम का वेट देखने को मिलता है जो की Note 12 Turbo से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Note 12 Turbo में AMOLED जबकि 50A Prime में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही, 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Note 12 Turbo में 6.7 inches जबकि 50A Prime में 6.6 inches मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन Note 12 Turbo में 1080 by 2400 और 50A Prime में 1080 by 24008 मिलता है Screen to Body Ratio Note 12 Turbo में 85.79 प्रतिशत जबकि 50A Prime में 84.62 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Note 12 Turbo में 393 प्रतिश जबकि 50A Prime में 400 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाईल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें MAN camera की तो Note 12 Turbo में 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखर में depth camera देखने को मिलता है और 50A Prime की बात करें तो इसमें 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो Note 12 Turbo में 7 different type के features मिल जाते है और 50A Prime की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे परहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Note 12 Turbo में Mali G57MC2 जबकि 50A Prime में Mali G57MP1 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Note 12 Turbo में MediaTek Helio G96 और 50A Prime में Unisoc T612 मिलता है बात करें RAM की तो Note 12 Turbo में 8 GB की RAM मिलती है जबकि 50A Prime में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4 GB, 4 GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो Note 12 Turbo में 128 GB की Storage मिलती है जबकि 50A Prime में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64 GB, 128 GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Note 12 Turbo में Up To 512 GB जबकि 50A Prime में Up To 1 TB है Operating System की बात करें तो Note 12 Turbo में Android V12 जबकि 50A Prime में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो Note 12 Turbo में 3 Colors जबकि 50A Prime में 2 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें Price की तो Note 12 Turbo में एक ही Variant देखने को मिलता है जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 14,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें 50A Prime की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 11,499 रूपीज 4 GB RAM 128 GB Storage के साथ 12,499 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Gons यानि की फायदे और नुकसान की तो Infinix Note 12 Turbo में 6,5 और 8 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme Naso 50A Prime की तो उसमें 7,5 और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में Note 12 Turbo आगे है Main camera में दोनों phone सेम ही है Front selfie camera में दोनों phone सेम ही है Performance में Note 12 Turbo आगे है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y21T है दूसरा Vivo Y33T है तीसरा Xiaomi Redmi Note 11S है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A23 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना